Hello friends, welcome to our YouTube channel learn with NH. आज के इस वीडियो में दोस्तों हम सेट एग्जाम की आंसर की डिस्कस करेंगे। सेट एग्जाम का जो पहली शिफ्ट में पेपर हुआ है दोस्तों, उसकी आंसर की हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। पहला सवाल दोस्तों हिंदी से संबंधित है। यहाँ पर शब्द दिया गया है और उसके विपरीतार्थक शब्द यहाँ पर दिए गए हैं, तो यहाँ पर सुमेलित करना है। सुधा का आपका हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर गरल हो जाएगा, डी में आपका फोर हो जाएगा, तो यहाँ पर दो ऑप्शन तो आपके कैंसिल हो जाएंगे। ए में आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, सेकंड हो जाएगा, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, धीरे धीरे में कौन सा समास है? तो धीरे धीरे में आपका कौन सा समास हो जाएगा, अव्ययीभाव समास हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, जिसके समान दूसरा नहीं है वह इस विग्रह के लिए समस्त पद होगा, तो ये आपका अद्वितीय हो जाएगा। ऑप्शन थर्ड यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, विश्व भविष्य ऊर्जा शिखर सम्मेलन 2024 कहाँ आयोजित किया गया? तो ऊर्जा शिखर सम्मेलन 2024 ये आपका अबू धाबी में आयोजित किया गया था। ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, भारत जापान पांचवा संस्करण संयुक्त सैन्य अभ्यास धर्म गार्जियन भारत के किस राज्य में शुरू हुआ? तो दोस्तों ये आपका Rajasthan में हुआ था, महाजन फील्ड फायरिंग रेंज में। तो यहाँ पर ए आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी टीम संतोष ट्रॉफी 2023-24 की चैंपियन बनी? तो ये कौन सी बनी है दोस्तों, आपकी सर्विसेज बनी है। ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। गोवा आपकी रनर अप रही थी। अगला सवाल देखिए, यहाँ पर दोस्तों भारत में 18वीं लोकसभा के लिए आम चुनाव कितने चरणों में पूर्ण हुए? तो ये आपके सात चरणों में पूर्ण हुए थे। अगला सवाल देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका मैथमेटिक्स से संबंधित सवाल दिया गया है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर जो है ये हो जाएगा आपका त्रिभुज पी क्यू आर जो है ये आपका त्रिभुज सी बी ए के बराबर हो जाएगा। ऑप्शन बी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, ये भी आपका मैथमेटिक्स का सवाल है दोस्तों, इसको आप सोल्व करोगे तो यहाँ पर आपका राइट आंसर आएगा ऑप्शन डी। अगला सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर टेन। दोस्तों इस सवाल में जो है वो टाइपिंग मिस्टेक है। अगर इसमें टाइपिंग मिस्टेक नहीं होती तो इसका आंसर ऑप्शन बी होता, बट इसमें टाइपिंग मिस्टेक है, इसको देख लेंगे इसका क्या आंसर होगा। निम्नलिखित में से अशुद्ध लिखित वाक्य है, तो यहाँ पर अशुद्ध वाक्य आपको छांटना है। अशुद्ध वाक्य आपका क्या हो जाएगा, जल्दी वापस लौट कर आना। मैंने आपको बताया था दोस्तों, वापस और लौट कर दोनों एक ही वर्ड है, ये दोनों एक साथ नहीं आ सकते हैं, तो ऑप्शन ए यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। अनेकार्थी शब्द पतंग का निम्नलिखित में से एक अर्थ नहीं है, तो पतंग का निम्नलिखित में से एक अर्थ कौन सा नहीं है? तो यहाँ पर आपका हो जाएगा दोस्तों बादल, पतंग का अर्थ बादल नहीं होगा। ऑप्शन बी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। क्रिया के अंत में लगने वाले प्रत्यय कहलाते हैं, तो क्रिया के अंत में लगने वाले प्रत्यय आपके क्या हो जाएंगे, कृदंत प्रत्यय हो जाएंगे। ऑप्शन सी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो भी सवाल हमसे बन सकते हैं वो हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं, बाकी इसकी कंप्लीट आंसर की मैं आप लोगों के लिए जल्दी अपलोड कर दूंगा। फसलों के सबसे उपयुक्त रूप से मेल किए गए जोड़े को चुनिए, तो ये आपका हो जाएगा गेहूं रबी सोनारा। ऑप्शन डी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि चावल जो है ये आपकी खरीफ की फसल है, मक्का जो है दोस्तों ये भी आपकी खरीफ की फसल हो जाएगी। चावल जो है ये भी आपकी खरीफ की फसल हो जाएगी, बट इसको शक्ति नहीं बोला जाता है, तो ऑप्शन डी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। किसने रक्त को विभिन्न वर्गों में वर्गीकृत किया? तो ये आपके कार्ल लैंडस्टीनर ने किया है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में से माँ के दूध में कौन सा एंटीबॉडी प्रतिरक्षी अधिकता में पाया जाता है? तो ये आपका कौन सा हो जाएगा? आई जी ए हो जाएगा। ऑप्शन डी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। अच्छा सवाल है, आपको ध्यान रखना है, रिपीट हो सकता है। अगला सवाल है दोस्तों, यहाँ पर अपूर्णता रोग दिए गए हैं और रोग के लक्षण दिए गए हैं दोस्तों। अब स्कर्वी रोग जो होता है दोस्तों, ये आपका मसूड़ों से रक्त स्राव करता है, तो सी में आपका फोर हो जाएगा, तो एक ही ऑप्शन में दिया गया है, यहाँ पर आपका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, संघाई सहकारी संगठन स्टार्टअप फोरम का चौथा संस्करण 19 मार्च 2024 को कहाँ आयोजित किया गया? तो ये आपका नई दिल्ली में आयोजित किया गया था। अगला सवाल देखिए दोस्तों, यहाँ पर हम देखेंगे अब आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, एशियाई मैराथन चैंपियनशिप 2024 में स्वर्ण पदक जीतने वाले दूसरे भारतीय कौन बने हैं? तो ये आपके कौन बने हैं दोस्तों? गोपी टी बने हैं, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए दोस्तों, यहाँ पर हम Rajasthan जीके के सवाल ही डिस्कस करेंगे मेनली, जो कि आपके एग्जाम में रिपीट होने के चांसेस भी रहेंगे दोस्तों। जैसलमेर का प्राचीन नाम क्या था? तो जैसलमेर का प्राचीन नाम मांड हो जाएगा, ऑप्शन है यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा दोस्तों। या ये सवाल आपका वीडियो के एग्जाम में पूछा गया था। अगला सवाल देखिए, उपोष्ण कटिबंधीय पर्वतीय वनों के बारे में असत्य कथन का चयन करें। तो उपोष्ण कटिबंधीय पर्वतीय वनों के बारे में असत्य कथन यहाँ पर चुनना है। उपोष्ण कटिबंधीय पर्वतीय वन केवल Rajasthan के माउंट आबू क्षेत्र में पाए जाते हैं। इन वनों में हरियाली स्थायी रूप से उपलब्ध रहती है। यह वन सिरोही में पाए जाते हैं जो कि Rajasthan में स्थित है। यह वन केवल Rajasthan तथा उत्तर प्रदेश में पाए जाते हैं। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा दोस्तों। ये Rajasthan और उत्तर प्रदेश के अलावा और भी राज्यों में पाए जाते हैं, तो ऑप्शन डी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में से Rajasthan का सबसे बड़ा भौगोलिक क्षेत्र क्षेत्रफल के अनुसार कौन सा है? तो ये आपका पश्चिमी मरुस्थलीय मैदानी क्षेत्र हो जाएगा, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से भारत के किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में सबसे अधिक संख्या में वन्यजीव अभ्यारण्य है? तो ये आपके कहाँ पर हो जाएंगे दोस्तों? ये आपके अंडमान निकोबार द्वीप समूह में हो जाएंगे। ऑप्शन बी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए दोस्तों, इस सवाल में आपका आंसर कॉप्ट हो जाएगा, ऑप्शन डी। ये आपका रीजनिंग का सवाल है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव में आपका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा दोस्तों। निम्नलिखित में अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम है, तो ये आपके वे हो जाएगा, वे आपका अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम हो जाएगा। निम्नलिखित में से जातिवाचक संज्ञा नहीं है, तो जातिवाचक संज्ञा आपकी कौन सी नहीं है? तो इसमें आपका आंसर शायद ऑप्शन बी होना चाहिए दोस्तों, इसको एक बार चेकआउट कर लेंगे। अगला सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, राम रोटी खाता है, तो इसमें आपकी कौन सी क्रिया हो जाएगी? राम रोटी खाता है, क्या खाता है? रोटी। तो यहाँ पर आपकी सकर्मक क्रिया हो जाएगी, ए में आपका फोर हो जाएगा। वेदांत पढ़ता है, तो इसमें आपकी अकर्मक क्रिया हो जाएगी, तो बी में आपका थर्ड हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर जो है दोस्तों ऑप्शन बी हो जाएगा। शिक्षक विद्यार्थी से किताब पढ़वाता है, इसमें आपकी प्रेरणार्थक क्रिया हो जाएगी। अगला सवाल देखिए, यहाँ पर दोस्तों रीजनिंग का सवाल दिया गया है, इसका आंसर जो है वो मैं डायरेक्टली आपको बता देता हूँ। इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, केवल निष्कर्ष सेकंड अनुसरण करता है। निम्नलिखित में से जलद जलज शब्द युग्म का संगत अर्थ है, तो जलद और जलज का संगत अर्थ आपको बताना है, तो ये बादल और कमल हो जाएगा। ऑप्शन बी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। जलद का तो बादल हो जाएगा, जलज का कमल हो जाएगा। मुख्यमंत्री कोरोना सहायता योजना पूरे Rajasthan में कब से चालू हुई? तो बताइए दोस्तों ये कब से चालू हुई थी? जहाँ तक मुझे याद आ रहा है दोस्तों ये आपकी जून 2021 से चालू हुई थी। बाकी इसका आंसर मैं आपको एक बार पिन करके बता दूंगा। इसकी कंप्लीट आंसर की अभी हम अपलोड करेंगे। भडला सोलर पार्क Rajasthan के किस स्थान में स्थित है? तो ये आपका जोधपुर में स्थित है। अगला सवाल देखिए, जैसा कि Rajasthan के प्राचीन ग्रंथों में उल्लेखित है, Rajasthan का वह किला जहां युद्ध की योजना और रणनीति बनाने में निपुण सैनिक रहते थे उसे कहा जाता था, तो इसे क्या कहा जाता था? सैन्य दुर्ग कहा जाता था। किस सभ्यता के लोग अपने मृतकों को आभूषण के साथ दफनाते थे? तो ये आपकी कालीबंगा सभ्यता हो जाएगी। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, कपूरचंद कुलिस किस समाचार पत्र के संस्थापक थे? तो ये सवाल मैंने आपको काफ़ी बार करवाया है। कपूरचंद कुलिस का संबंध किससे हो जाएगा? Rajasthan पत्रिका से हो जाएगा। ऑप्शन सी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, किस क्रांति के प्रसार से भारत खाद्यान्न में आत्मनिर्भरता प्राप्त करने में सक्षम हुआ? तो ये आपका हरित क्रांति हो जाएगी दोस्तों। अगला सवाल देखिए, योजना आयोग की स्थापना किसकी अध्यक्षता में की गई? तो प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में। ये आपको ध्यान रखना है, जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में योजना आयोग की स्थापना की गई थी। अगला सवाल देखिए दोस्तों, Rajasthan में थेवा कला निम्न में से किस क्षेत्र से संबंधित है? तो ये आपकी प्रतापगढ़ से संबंधित है। माही बजाज सागर परियोजना यह आपकी दोस्तों CET ग्रेजुएशन के एग्जाम में पूछी गई थी। ये किसकी संयुक्त परियोजना है? तो ये आपकी Rajasthan और गुजरात, यानी ऑप्शन भी आपका करेक्ट हो जाएगा। Rajasthan और गुजरात की संयुक्त परियोजना है और इसमें Rajasthan का 45% हो जाएगा, गुजरात का 55% हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, नीचे दो कथन दिए गए हैं। जलोढ़ मृदा Rajasthan के पश्चिमी मरुस्थलीय मैदान में पाई जाती है, तो यह कथन आपका गलत हो जाएगा। इस मिट्टी में नाइट्रोजन पर्याप्त मात्रा में होती है लेकिन पोटास और लौह तत्व की कमी होती है, तो यह कथन आपका सही हो जाएगा दोस्तों। तो यहाँ पर आपका कथन वन तो गलत हो जाएगा लेकिन कथन दो आपका सही हो जाएगा। ऑप्शन सी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, नमचा बरवा शिखर हिमालय के निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में अवस्थित है? तो ये आपके नामचा बरवा जो है ये आपके कहाँ पर हो जाएगा दोस्तों? अरुणाचल हिमालय में हो जाएगा। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, पेंगोंग तसो झील हिमालय के निम्नलिखित में से किस उपखंड में पाई जाती है? तो पेंगोंग तसो झील जो है ये आपकी कहाँ पर पाई जाएगी? कश्मीर, लद्दाख या उत्तरी पश्चिमी हिमालय। ऑप्शन सी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, राज्य मानवाधिकार आयोग का कौन सा कार्य नहीं है? तो राज्य मानवाधिकार आयोग का कौन सा कार्य यहाँ पर नहीं है? मानवाधिकार के क्षेत्र में कार्यरत गैर सरकारी संगठन संगठनों के प्रयासों को हतोत्साहित करना। ऑप्शन ए यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा, ये इसका कार्य नहीं है। बाकी ये तीनों जो है ये इसके कार्य हो जाएंगे। लोगों के बीच मानवाधिकार साक्षरता का प्रसार करना, मानवाधिकार के क्षेत्र में अनुसंधान करना और बढ़ावा देना, और साथ ही साथ जेलों का दौरा करना और कैदियों की जीवन स्थिति का अध्ययन करना। अगला सवाल देखिए, किस संवैधानिक संशोधन द्वारा ग्राम सभा को संवैधानिक दर्जा दिया गया? तो ग्राम सभा को संवैधानिक दर्जा तिहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत दिया गया है।
अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा प्रस्तावना में जोड़ा गया? तो ये मैंने आपको इतनी बार बता दिया, एस पी ए तीन वर्ड जोड़े गए थे, समाजवादी, पंथ निरपेक्षता और अखंडता। ये आपको ध्यान रखना है, ये बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के तहत जोड़े गए थे, तो यहाँ पर अखंडता हो जाएगा, समाजवादी दिया नहीं गया और यहाँ पर पंथ निरपेक्षता भी नहीं दिया गया है, तो अखंडता यहाँ पर हो जाएगा। ठीक है, अगला सवाल देखिए, भारत में निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकारों का उल्लंघन है? तो मौलिक अधिकारों का उल्लंघन आपका कौन सा हो जाएगा? मजदूरों को न्यूनतम मजदूरी का भुगतान न करना, ये आपका दोस्तों मौलिक अधिकार का उल्लंघन हो जाएगा। कॉमन सेंस वाला सवाल है, आराम से कर सकते हो। भारतीय संविधान की प्रस्तावना किस वाक्यांश से शुरू होती है? तो ये हम भारत के लोग, भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए, तो हम भारत के लोग से शुरू होती है। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, उन्नीस सौ तिरासी में सभी क्षेत्रों में केंद्र राज्य संबंधों की जांच और समीक्षा करने और उचित परिवर्तनों की सिफारिश करने के लिए केंद्रीय सरकार द्वारा निम्नलिखित में से किस आयोग समिति की नियुक्ति की गई थी? तो ये सरकारी आयोग हो जाएगा, ऑप्शन ए यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। Rajasthan लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति निम्नलिखित में से किसके द्वारा की जाती है? तो ये दोस्तों आपकी राज्यपाल के द्वारा की जाती है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, Rajasthan में कोटा बूंदी झालावाड़ क्षेत्र में कौन सी बोली बोली जाती है? तो ये आपकी हाड़ौती हो जाएगी और वागड़ी आपकी डूंगरपुर बांसवाड़ा में बोली जाती है। बिछुआ लालर, नोकिला और शिखर Rajasthan के क्या है? तो ये आपके लोकगीत हो जाएंगे, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। रिपीटेड सवाल है। अगला सवाल देखिए, Rajasthan में कौन हाथ में भाला लेकर एक योद्धा के रूप में या सांप देवता के रूप में पूजे जाते हैं? तो सांप देवता के रूप में किसे पूजा जाता है दोस्तों? गोगा जी को पूजा जाता है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। Rajasthan में मार्बल डंपिंग यार्ड कहाँ है? तो मार्बल डंपिंग यार्ड आपका कहाँ पर हो जाएगा? किशनगढ़ में हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। ये सवाल करवाए हुए हैं दोस्तों। Rajasthan में मुख्यमंत्री लघु वाणिज्य वाहन स्वरोजगार योजना को कब अधिसूचित किया गया? तो इसका आंसर दोस्तों ऑप्शन डी होना चाहिए, बारह दिसंबर दो हज़ार इक्कीस। फिर भी इसकी डेट एक बार कंफर्म करके आप देख लेना, या फिर मैं बता दूंगा आपको इसकी जब कंप्लीट आंसर की अपलोड करूंगा। अगला सवाल देखिए, आठ वार नौ त्यौहार लोकोक्ति का अर्थ है। तो आठ वार नौ त्यौहार लोकोक्ति का अर्थ क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका अर्थ जो है ये आपका हो जाएगा शायद तालमेल न होना, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, कार्यालय पत्र में अधोलेख में प्रयुक्त होने वाला शब्द है, तो ये आपका बहुदिय हो जाएगा, ऑप्शन ए करेक्ट है दोस्तों। यहाँ पर ये सवाल आपका रिपीट हुआ है, ये आपका एलडीसी में पूछा गया था, सेट में पूछा गया, फिर वापस दोबारा सेट में पूछा गया है। अगला सवाल देखिए, ये साइंस के सवाल है दोस्तों, ये मैथमेटिक्स का सवाल है आपका, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी। इसका आंसर मैं आपको डायरेक्टली बता देता हूँ, इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा दोस्तों। और इसका आंसर आपका चार अनुपात सात है, तो इनका क्षेत्रफलों का अनुपात कितना हो जाएगा दोस्तों? ये आपका सोलह और फोर्टी नाइन हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, जीव मंडल रिजर्व तथा संबंधित क्षेत्र में बेमेल जोड़े का चयन करें। तो बेमेल जोड़ा यहाँ पर कौन सा हो जाएगा? कान्हा जो है ये मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश दिया गया है। कान्हा जो है ये आपका मध्य प्रदेश में है दोस्तों, उत्तर प्रदेश में नहीं है, तो ऑप्शन बी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। जबकि नीलगिरी आपकी कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु में विस्तृत है। मानस आपका असम में हो जाएगा, थार रेगिस्तान आपका Rajasthan में हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर 74 का आंसर आपका यूरेसिल होना चाहिए। अगला सवाल देखिए, यहाँ पर हम Rajasthan जीके के सवाल डिस्कस कर रहे हैं दोस्तों, तो अगला Rajasthan जीके का सवाल हम देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 91 जो है दोस्तों, इसका आंसर भी आपका 510 डिग्री हो जाएगा। और यहाँ पर ये रीजनिंग का सवाल दिया गया है, सिंपल सा सवाल है, आपको बस इस कोड का प्रयोग करना है और ये आपको आराम से सोल्व हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ पर आपका आंसर होना चाहिए क्वेश्चन नंबर 93 में दो आंसर होना चाहिए दोस्तों यहाँ पर, क्योंकि लगभग ये दो के बराबर हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर 94 जो है ये भी आपका मैथमेटिक्स का सवाल है। इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर आपका चार अनुपात पाँच हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, यहाँ पर आपका राइट आंसर 80% हो जाएगा, ये भी मैथमेटिक्स का सवाल है। और यहाँ पर आपका राइट आंसर 96 में कितना हो जाएगा दोस्तों? सम चतुर्भुज हो जाएगा। और एक घन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल यहाँ पर दिया गया है, ये घन का विकर्ण यहाँ पर ज्ञात करना है, इसमें आपका आंसर सिक्स रूट थ्री हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, यहाँ पर आपका राइट आंसर उत्तर पश्चिम हो जाएगा। अगला सवाल देखिए दोस्तों, ये भी आपका मैथमेटिक्स का सवाल है, रीजनिंग का सवाल है, त्रिभुजों की संख्या बतानी है। यहाँ पर आपका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा 15। फड़ कलाकार श्रीलाल जोशी Rajasthan के किस स्थान से संबंधित है? तो ये आपके भीलवाड़ा से संबंधित है। ये आपका Rajasthan जीके का अच्छा सवाल है, बार बार पूछा जाता है। अगला सवाल देखिए, राज्य के राज्यपाल को कौन हटा सकता है? तो राज्यपाल को कौन हटा सकता है? राष्ट्रपति के द्वारा हटाया जाता है दोस्तों। किसने 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को नागौर में पंचायती राज की आधुनिक त्रिस्तरीय प्रणाली का उद्घाटन किया? तो नागौर के बगदरी गांव से दोस्तों जवाहरलाल नेहरू के द्वारा उद्घाटन किया गया था। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। भारतीय संविधान में कल्याणकारी राज्य का विचार निहित है, तो ये किसमें निहित है? राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। यानी कि पॉलिटी के सवाल नॉर्मल पूछे गए हैं दोस्तों, Rajasthan जीके के सवाल भी नॉर्मल पूछे गए हैं, थोड़े से साइंस के सवाल आपको ऊटपटांग लग सकते हैं। अगला सवाल देखिए, Rajasthan की वह नदी जो अरब सागर में गिरती है, तो अरब सागर में आपकी लूनी गिरती है दोस्तों, इसके अलावा माही गिरती है, इसके अलावा आपकी साबरमती गिरती है, तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और इनकी जो सहायक नदियाँ हो जाएगी वो भी आपकी अरब सागर में गिरेगी। निम्नलिखित में से कौन सी नदी विभ्रंश घाटी में बहती है? तो ये आपकी नर्मदा हो जाएगी। अगला सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर 110 में आपका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा 25। यहाँ पर ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। ये साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज से संबंधित सवाल दिया गया है। अगला सवाल देखिए, Rajasthan पंचायती राज अधिनियम से लागू हुआ, तो ये आपका कब लागू हुआ था दोस्तों? अप्रैल 1994 को लागू हुआ था। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। इंटीग्रेटेड सर्किट आईसी किस जनरेशन के कंप्यूटर से संबंधित है? तो ये आपके तृतीय जनरेशन से संबंधित है दोस्तों। ऑप्शन भी आपका करेक्ट हो जाएगा। पहला आपका वैक्यूम ट्यूब से संबंधित है, दूसरा आपका ट्रांजिस्टर से संबंधित है, तीसरा आपका आईसी से संबंधित है, चौथा आपका वीएलएसआई से संबंधित है और पांचवी जनरेशन आपकी यूएलएसआई से संबंधित है। ये आपको ध्यान रखना है। ये आपका सेट में भी पूछा गया था, ग्रेजुएशन वाले में भी।
अगला सवाल देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर कितना हो जाएगा? 117 में 23 हो जाएगा और 118 में आपका राइट आंसर 46 हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, यहाँ पर दोस्तों रिलेशन से संबंधित सवाल दिया गया है, यहाँ पर आपका राइट आंसर एम पी का मामा है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, ये Rajasthan से संबंधित सवाल है। Rajasthan के भीलों और गोविंद गुरु के संदर्भ में असत्य कथन का चयन करें। उन्हें हिंदू धर्म में बनाए रखने के लिए भगत आंदोलन शुरू किया, ये बात बिल्कुल सही है दोस्तों। अंग्रेजों को लगा कि गोविंद गुरु द्वारा चलाए गए सामाजिक सुधार आंदोलन का उद्देश्य भील राज्य का निर्माण है। उन्होंने संप सभा की मासिक बैठकें मानगढ़ पहाड़ी पर आयोजित की। तो ये कथन मुझे गलत लग रहा है दोस्तों, ऑप्शन सी यहाँ पर मुझे गलत लग रहा है। क्यों? क्योंकि संप सभा की मासिक बैठकें मानगढ़ पहाड़ी पर नहीं होती थी, यह आपकी वार्षिक या फिर अधिवेशन होते थे दोस्तों। जो आपके अधिवेशन होते थे वो मानगढ़ पहाड़ी पर होते थे। तो यहाँ पर ऑप्शन सी आपका गलत हो सकता है। ऑप्शन डी यहाँ पर दिया गया है, गोविंद गुरु ने Rajasthan के भीलों के सामाजिक और नैतिक उत्थान के लिए संप सभा की स्थापना की। तो इसमें तो कोई डाउट नहीं है, ये आपका बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर ऑप्शन सी आपका गलत हो सकता है। अगला सवाल देखिए दोस्तों, यहाँ पर Rajasthan जीके के थोड़े कम ही सवाल दिए गए हैं, इतने ज़्यादा सवाल इसमें नहीं पूछे गए। साइंस के थोड़े से ज़्यादा सवाल आपको देखने को मिलेंगे। राष्ट्रीय उद्यान तथा राज्य के बेमेल जोड़े का चयन करना है। सतपुड़ा पहाड़ी, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान आपका तमिलनाडु दिया गया है, ये गलत हो जाएगा दोस्तों। सतपुड़ा आपका कहाँ पर हो जाएगा? एमपी में हो जाएगा। केवलादेव Rajasthan सही है। बांदीपुर कर्नाटक ये भी सही दिया गया है। काजीरंगा आपका असम ये भी सही दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 141 का राइट आंसर आपका 440 हो जाएगा। इसमें आपका राइट आंसर दोस्तों नाइन अपॉइंट फाइव हो जाएगा। और क्वेश्चन नंबर 143 है, इसमें आपका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा 80 डिग्री। विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर अंतरिक्ष केंद्र स्थित है, तो ये आपका तिरुवनंतपुरम में स्थित है दोस्तों, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर। अगला सवाल देखिए, यहाँ पर दोस्तों ये कुछ हिंदी के सवाल हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ। अपितु शब्द में निहित उपसर्ग है, तो इसमें आपका कौन सा उपसर्ग हो जाएगा दोस्तों? यहाँ पर आपका अ उपसर्ग हो जाएगा, ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट होना चाहिए। अन्वीक्षण में प्रयुक्त स्वर संधि है, तो अन्वीक्षण में आपकी कौन सी यण संधि हो जाएगी। निम्नलिखित में से किसमें स्वर संधि नहीं है, तो स्वर संधि यहाँ पर किसमें नहीं है, तो ये शब्द में नहीं है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। काल के आधार पर क्रिया के कितने मुख्य भेद होते हैं, तो ये तीन होते हैं, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों जो सवाल हम कर सकते थे वो मैंने अभी आपको बताया है, बाकी इसकी कंप्लीट आंसर की मैं आप लोगों के लिए जल्दी अपलोड कर दूंगा। जैसे मेरे को टाइम मिलेगा मैं इसकी कंप्लीट आंसर की आप लोगों के लिए अपलोड कर दूंगा, ठीक है। और यहाँ पर काफ़ी सारे सवाल जो Rajasthan से पूछे गए हैं दोस्तों, वो तो सारे सवाल हमने करवाए हुए हैं, यानी Rajasthan के सवाल तो कोई सा भी बाहर से नहीं आया है। बाकी ये जो सवाल है अदर सब्जेक्ट वो तो आपको अलग तरीके से पढ़ने होते ही हैं। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you so much.